आधी जनता मौन है, bhajanlal कौन है? साथियों, सभी को पता चल चुका है कि भजनलाल कौन है। जी हाँ, भजनलाल कोई और नहीं बल्कि राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ले ली है। दोस्तों जी हाँ, बात करें अगर भजनलाल की, भजनलाल जी जो कि एक ऐसा नाम था जो कि ज्यादातर लोगों को पता नहीं था, लेकिन हाँ, जयपुर के सांगानेर से विधायक हैं और वो पहली बार ही इस सीट से विधायक चुने गए हैं और भारतीय जनता पार्टी ने पहली बार चुने गए विधायक को राजस्थान का मुख्यमंत्री बना दिया गया। दोस्तों, जब मुख्यमंत्री बनाया गया, मुख्यमंत्री बनाने के पहले राजनाथ सिंह जब वहां गए और वसुंधरा राजे सिंधिया के हाथों में जो पर्ची पकड़ाई, उसे देखने के बाद उनके हाव भाव एकदम से चेंज हो गए। जी हाँ, क्योंकि दो बार की मुख्यमंत्री रही वसुंधरा राजे सिंधिया को ऐसा लग रहा था कि उन्हें ही राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाएगा, लेकिन भाजपा अपने अचानक लिए गए हुए फैसले से सबको चौंका देती है और ठीक वैसे भी आज हम सभी को पता चल गया कि भाजपा एक बार के चुने गए विधायक को भी राजस्थान का मुख्यमंत्री बना देती है। अगर हम बात करें bhajanlal Sharma की, तो bhajanlal Sharma जो कि ब्राह्मण समाज से आते हैं और उनका जो बचपन बीता है, आर्थिक परिस्थितियां कमजोर थी, इतनी मजबूत नहीं थी कि वो हाई सोसाइटी क्लास को प्रेफर कर पाएं। लेकिन एक बात तो तय है कि उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद जब उनका मन राजनीतिक क्षेत्र में आया और राजनीति में आने के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता नेताओं को फॉलो करते गए और धीरे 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 उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई और इस बार उन्होंने पहली ही दफा, जी हाँ, जयपुर के सांगानेर से विधायक का जब उन्हें टिकट मिला तो ऐसी उम्मीद जताई जा रही थी कि कहीं ना कहीं हो सकता है कि कड़ा मुकाबला हो सकता है, लेकिन उन्होंने ऐतिहासिक जीत हासिल की और ऐतिहासिक जीत हासिल करने के बाद जब उनका नाम मुख्यमंत्री के रूप में लिया गया तो यकीनन सभी को हैरान कर देने वाला मामला था, क्योंकि कई सारे ऐसे विधायक हैं जो कि कई दफा जीत चुके हैं, 2 बार 3 बार भी जीत चुके हैं विधायकी का चुनाव, लेकिन उनका नाम नहीं आया। कई ऐसे नामी चेहरे थे राजस्थान के लिस्ट में जो कि रनर अप रहे हैं, उनका नाम ऐसा लग रहा था कि बस आने ही वाला है, लेकिन अफवाहों को दूर करते हुए, अटकलों को दूर करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने bhajanlal Sharma को राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त कर दिया है। जी हाँ, राजस्थान का मुख्यमंत्री तो अब बना दिया गया है। मंत्रिमंडल के लिए कौन-कौन, किसकी किसकी दौड़ है और कौन आना चाहता है अब मंत्री की दौड़ में, अब वो देखने लायक होगा। और साथ ही साथ राजस्थान में डिप्टी सीएम के रूप में भी दो नाम लिए गए हैं, जिनमें से पहला जो नाम है दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा। जी हाँ, दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा भी दोनों विधायक हैं और विधानसभा विधायक हैं, तो इन्हें भी डिप्टी सीएम का प्रभार दिया गया है। तो दोस्तों, अगर बात की जाए मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ की, तो तीनों जगह डिप्टी सीएम भी इस बार बनाए गए हैं, तो कहीं ना कहीं उनको भी जिम्मेदारी दी जाएगी, उनका भी एक नया एक प्रभार होगा, एक नई जिम्मेदारी के साथ विकास को आगे बढ़ाएंगे और हमारे भारत को सशक्त बनाएंगे। अब देखना ये होगा कि मंत्री की दौड़ में कौन शामिल हो सकते हैं। वो नामी चेहरे जो कि अभी रनर अप हैं, मतलब मंत्री की दौड़ में चल रहे हैं, तो क्या वो उनको मंत्री पद मिलेगा या नहीं मिलेगा, यह भी देखने लायक होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आधी जनता मौन है, भजनलाल कौन है, यह पता चल गया। <laughs>